जहीं साथियों नमस्कार गायतरी ओनलाइन कलासेज में आप सभी को स्वागत है अम लोग देखेंगे कलास 10th Mathematics और इसमें प्रशना वली जो हम लोग 5.3 देख रहे थे इससे पहले हम लोग 5.3 में एक वीडियो देख चुके हैं आज हम लोग दूसरा वीडियो देखेंगे को अब आजये शुरुआत करते हैं प्रशन संखीया 6 से और यह इन जितना वीडियो है सहरसारा का सारा पूच्छा वह प्रशन है आई सबस्क्राइब जाता हैं आईए लोक देखते हैं माइनस दस actions- कितना माइनस दस्यानि ए बरावर किरें तो जप्सक्राइब यमिके अ पर दी बरावर दी बरावर क्या दीया दूससरा ओफाध माइनस पहला पॉड सो दूसरा पध मैनस ऄटर ओर से निकल का या चार बी कितना चार और बरावबर मायनस दस और पदों में यानि जौट जचवतीस में पदों की संख्या है तो इन बरावर चोवतीस यह भी दे रखा है ए ए ए-एन बरावर कितना चोवतीज आईए हम लोग फर्मूला निकाले ए-ड या निकालना है सभी लोगों को मालूम है. अब यहाँ A N तो हमें निकालना है 34 D रखखा 34 बराँबर A A का मान माण माण दस तो माण दस पलॉस N N का मान नहीं मालूम माण वन इंटू D D का मान मालूम है कितना? 4 आइए देखते हैं ये मैनस 10 इधर आएगा पलस 10 34 और 10 क्या? 44 हो जाएगा 44 बराबर 4 से गुना कीजिए 4N मैनस कितना? 4 मैनस 4 इधर आएगा पलस 4 हो जाएगा 44, 4, 48 48 बराबर 4N इसलिए N बराबर क्या होगा? 48 बटे N बराबर 48 बटे 4 12 या 36 बारचों के 48, 12 इसलिए N बराबर कितना हो गया? 12 यहां से हम लोग निकाल सकते हैं आउंसर option B क्या हो जाएगा? इसका right answer हो जाएगा answer की बात करें तो option B क्या हो जाएगा? right answer तो इस तरह से हम लोग बना सकते हैं ये 2020 का पूछा हुआ प्रस्न है तो इसमें 34, यानि 34 में फदो की संख्या है, तो कितना 12 है, तो इस तरह से हम लोग बना सकते हैं, आइए हम लोग next प्रसंद देखते हैं, प्रसंद संख्या 6 हो गया 7, 7 कहा, समांतर सरेनी, माइनस, यानि समांतर सरेनी, इसमें क्या कहा, आपको, 1, 4, 7, 10, dot, dot, dot का कौन सा सबसे पहले A बराबर दिया है, एक, और D भी दिया गया है, D बराबर दूसरा पद माइनस पहला पद, 4, माइनस, एक, 3 हो जाएगा, D बराबर 3, और अंतिन पद 88 दिया है, यानि कितना AN दे रखा है, कितना 88, आपसे क्या निकालना है, तो कौन सा पद 88 है, यानि AN जो है, कौए सा पद 88 है तो n निकालना है, कोए सा पद n निकालना है, तो n बराबर what? n निकालना है, फर्मूला क्या होता है? a n बराबर a plus n minus 1 into b, यह फर्मूला होता है, सभी लोगों को मालूम होगा, अब यहाँ हम बात करें, a n की मान तो 88 दे रखा है, 88 बराबर A plus A का मान 1 यहाँ से 1 1 plus N का मान नहीं मालूम है minus 1 into D D का मान 3 है 3 अब यहाँ से क्या हो जाएगा 1 plus में इधर आएगा minus हो जाएगा 88 minus 1 87 हो जाएगा बराबर अब क्या होगा N 3 से गुना करेंगे 3 N minus 3 बराबर minus 3 हो जाएगा अब minus 3 इधर आएगा plus 3 87, 3, 90 90 बराबर 3 है तो N बराबर क्या होगा यह 3 गुना इधर आएगा भाग में 90 बर्टे 3 30 तिया यानि 3 तिया 9 30 हो जाएगा इसलिए N बराबर 30 इसलिए क्या होगा N बराबर क्या हो जाएगा 30 तो इस तरह से हम लोग बना सकते हैं यानि 30 हो जाएगा आपका right answer जो है क्या होना चाहिए option जो है option c क्या हो जाएगा आइए देखे हम लोग option c क्या हो जाएगा तो इस तरह से हम लोग right down करना है साथ ус right down करते चलिए आए next question क्योंव้ं वो बढ़ेंगे 7 हो गया 8 प्रसुन संग्या 8 ताहा तमांतर सरेडी 6, 13, 20 डॉट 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 दॉट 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 का मद्ध पद है आईए देखते हैं ये 2020 का पूछा हुआ प्रसुन है और सकेंड सिटिंग का पूछा हुआ है तो सबसे पहले इसमें कहां क्या गया वो काम करेंगे कहां क्या गया तमांतर सरेडी 6, 13 तो ए बराबर 21, कितना? 6, ए बराबर 6 दिया और डी बराबर दूसरा पद मैनस पहला पद, तो 13 मैनस 6, 7 हो जाएगा अब यहां से अंतिम पद दिया कितना? दूसरा सुल ए ए एन बराबर दूसर सुल और क्या? एन निकालना होगा एन निकालने के बाद ही हम मदपद निकाल सकते हैं क्यांकि टोटल पद पहले निकालेंगे उसके बाद ही मदपद निकाल सकते हैं तो एन बराबर वाट ये पहले निकाली है उसके बाद फिर मद पत निकालेंगे तो AN बराबर फरमुला होता है A plus n minus 1 into d ये फरमुला होता है A n का मान दोसा 16 दोसा 16 बराबर A, A का मान यहाँ से 6 है πरालास n, N मालूग नहिं है − 1 into d, d का मान यहाँ से 7 साथ ले लेंगे अब यहाँ से 6 पलस में इदर आएगा माइनस में क्यतना? दूसर 10 हो जाएगा बराबर, यह 7 से गुंणा करेंगे 7N-7 अब देखेंगी यह माइनस 7 इदर आएगा पलस 7 हो जाएगा 217 और यहाँ से 7N साथ गुना मिदर आएगा भाग में एन बराबर क्या होगा दो सो सत्र बटे साथ अब साथ से काटिये कितना साथी काई साथी काई साथी काई साथ इसलिए एन बराबर 31 जब विसम संख्या जब देखते होंगे आप लोग माद निकालते होंगे जब विसम संख्या आता है तो क्या करते है एन बराबर अगर विसम संख्या हो तो एन पलस वन बाइ टू उसी परकार से एन का मान कितना आया 31 आया 31 जब आया तो यहां हम कर सकते हैं यानि मद्य पद क्या होगा मद्य पद मद्य पद बड़ाबर क्या होगा एक तीस परलस वन बटे टू कितना बटीस बटे टू हो जाएगा यानि सुल कितना हो जाएगा सुल तो सुल लामा पद क्या होगा सुल लामा पद तो निकालना होगा तो सुल लामा पद के लिए क्या होगा इसी तरह a n बराबर a plus n minus 1 into d तो सुलामा पर पाद होता है a plus 15 d ऐसे भी हम लोग निकाल सकते हैं a का मान कितना 6 और 15 गुने d d का मान निकल लिए था 7 7 आप इसको जोड लिजिए पंदतिया 45 पंदत्यों के साथ 55 और 55 और 55 पंदत्यों साथे 105 और 6 6 पाच 11 यानि कितना 111 हो जाएगा यानि 6 पलस 105 बराबर 111 option C क्या हो जाएगा? right answer option C क्या हो जाएगा? right answer तो इस तरह हम लोग बना सकते हैं यह आपका 8 प्रस्ण हुआ यह लोग को write down करना है साथ साथ write down करते चलिए आईए next अब लोग नम्मा प्रस्ण देखेंगे नम्मा प्रस्ण है समानतर सहेनी के 2, 7, 12, 17, dot, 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 k A, 30 यानि यहाँ पे आपको ऐसा कहा गया आईए यह कहा गया यहाँ A, 30, minus A, 20 का मान क्या होगा यानि ऐसा कहा गया आपको ऐसा बताया गया आईए देखते हैं सबसे पहले A दिया गया कितना? 2 और D भी दिया गया A बराबर 2 और D बराबर दूसरा 5 मैनस पहला 5, 7 मैनस 2 यानि कितना? 5 यह हो गया, उसके बाद इसमें A, 30 A, 30 का मतलब क्या? A, 30 A, 30 का मतलब है A, 29 B, 29 B, और A, 20 का मतलब क्या है? A, 20 का मतलब है A, 20 कितना D 19 D, कितना 19 D ऐसा दिया गया है अब कहा? A, 30 मैनस A, 20 यानि A, 30 मैनस A, 20 इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यह हुआ A, 30 का मान यह A plus कितना? 29D A plus 29D A plus 29D माइनस और इसका मान A plus 19D A plus 19D अब कोश्ट खोल दीजिए A plus 29D 29D माइनस A पालस माइनस माइनस 19D अब यहां से माइनस A plus A खताम 29 में से 19 गटालीच यह 10D क्या बचा? 10D अब समझना यहां यह है 10D और D का मान पहले ही निकल गया था 5 तो 10 पाचे कितना? 50 10 गुने 5 बराबर 50 तो राइट आंसर क्या होगा? Option C हो जाएगा राइट आंसर क्या होगा? Option C हो जाएगा इस तरह से हम लोग बना सकते हैं यानि इसका राइट आंसर हो जाएगा Option C आईए नेक्स्ट प्रसन हम लोग देखेंगे नेक्स्ट प्रसन आप लोग के सामने है प्रसन संख्या 10 10 क्या कहा? दो अंको की कितनी संख्या है? तीन से विभाज्य है? यानि दो अंको को जो है कितनी संख्या है वो कितना? तो तीन से विभाज्य है तीन से विभाज्य की बात की जाए तो आप लोग यहां से समझ सकते हैं तीन से विभाज्य यानि दो अंको की होना चाहिए तो बारह सबसे छोटी संख्या 3 से घाज अगर होगा, तो 12 होगा, अगर इससे छोट 11, 10, 10 में 3 से भाज लगेगा, नहीं, 11 लगेगा, तो लगेगा तहां 12, इस तरह से 12, 15, उसके बाद 18, और dot dot dot, कहां तक अंतिम, 99, क्योंकि 99 में 3 से भाज लग जाएगा, तो इस तरह से यह हो गया, यानि यह a, p में हो गया, a बराबर दे रखा बार, और d बराबर 15 माइनस बार 3, और a, n बराबर 99, तो n बराबर क्या होगा, n बराबर watt, क्या होगा, यह पूछा गया, क्या पूछा गया, n बराबर watt, आइये देखते हैं, a, n बराबर fフरमुला, a, n बराबर firmुला की ब आन का मान यहां से 99, 99 बराबर, A पलस, A का मान यहां से 12, कितना? A का मान दे रखा है, यहां से 12, आईए तो यह 12 पलस, N का मान नहीं बालू है, 1 इंटु D, D का मान 3, 3, अब यहां से solve कीजिए, 12 पलस में इदर आएगा, माइनस में हो जाएगा, चलिए तो उससे पहले हम 3N-3, एक से गुना करेंगे 3, और यह 99 का 99, 12 पलस में 3 मैनस में, तो 12 फीन घटा लिए, 9 हो जाएगा, 9 पलस में, इदार आएगा, मैनस में हो जाएगा, तो 99 मैनस 9, 90 हो जाएगा, बराबर कितना, 3N, तीन गुना में, इदार आएगा भाग में, एन बराबर 90 बटे 3, 3 से सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करेंगे फिर मिलते हम लोग नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई थेंक्यू